Hello students, good morning, welcome back to my channel YARE Chemistry Classes. आज हम लोग पढ़ेंगे inert pair effect. Okay, chemical bonding and molecular structure class 11th के लिए हम लोग पढ़ रहे हैं। उसके इससे, इससे जस्ट पहले जो वीडियो मैंने डाला है वो था आपको variable valency पर, उसी का एक पार्ट है ये inert pair effect. ठीक है, तो चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये inert pair effect पढ़ना, आप लोग इसको समझेंगे बढ़िया से, कॉन्सेप्ट समझिएगा इसका कि क्या होता है। ओके, फिर आपके लिए कुछ भी भारी नहीं लगेगा आपको। तो देखिए, सबसे पहले इनर्ट, इनर्ट मीन्स क्या होता है? अक्रिय, है ना। inert pair effect यानी इसमें ज़रूर ऐसा कुछ होगा जो इनर्ट बिहेवियर करेगा, यानी अक्रिय रहेगा, यानी पार्टिसिपेट नहीं करेगा किसी चीज़ में। जैसे हम लोग कैसे बोलते हैं इनर्ट गैस, यानी अक्रिय गैस जो कि किसी भी रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करता है, किसी भी अभिक्रिया में, अ, भाग नहीं लेता है। ओके, तो inert pair effect का मतलब है इस इफेक्ट के अंदर पेयर में होगा कुछ, पेयर मतलब जोड़ा में होगा, और इनर्ट मतलब वो अक्रिय होगा। अब क्या होगा, कैसे होगा, हम लोग देखेंगे। ठीक है, ये एक छोटा सा आपको समझाने के लिए था कि inert pair effect में ऐसा कुछ है। तो ये टर्म जो है सबसे पहले समझिए कि इस टर्म को दिया गया है किसके द्वारा, इनर्ट पेयर वा was first proposed by Neville Sidgwick in 1927। Okay, ये आपको याद रखना है कि ये वर्ड देने वाले कौन थे। अब देखिए इनर्ट पेयर होता क्या है पहले और कौन दिखाता है, उसके बाद आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा इसको समझना। तो देखिए क्या है, the inert pair effect is the tendency of two electrons in the outermost atomic s orbital to remain unshared in compounds of post transition metal. ध्यान देने की बात सिर्फ ये है कि आउटर मोस्ट एटॉमिक एस ऑर्बिटल में जो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है वो अनशेयर्ड रहता है। अनशेयर्ड मतलब जो भाग नहीं ले शेयरिंग में, जो पार्टिसिपेट नहीं करे शेयरिंग में, कॉम्बिनेशन में भाग नहीं ले। और उसमें भी कैसा, compound of post transition metal, post transition metal. जैसे आप लोग समझते हैं ना प्री और पोस्ट, जैसे प्री पेड पहले पेड, पोस्ट मतलब बाद में पेड। तो यहाँ पे पोस्ट ट्रांजिशन का मतलब क्या हुआ, ट्रांजिशन मेटल के बाद, मतलब ट्रांजिशन मेटल जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स है आपका उसको ट्रांजिशन मेटल कहते हैं। तो ट्रांजिशन मेटल के बाद जो एलिमेंट्स आता है, है ना, जिसको हम लोग नॉन मेटल्स कहते हैं, तो ट्रांजिशन मेटल के बाद जो मेटल्स आता है वो शो करता है inert pair effect. ये आपने जान लिया। inert pair effect शो कौन करेगा, आफ्टर ट्रांजिशन मेटल के बाद वाला एलिमेंट। ठीक है, तो आप अपने पीरियोडिक टेबल में जब देखेंगे, देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ अभी अपने बुक से कि पीरियोडिक टेबल में आपने कैसे देखना है, और अपना पीरियोडिक टेबल आपके बुक में है, आप उस बुक में भी देखेंगे। ओके, तो ये देखिए पीरियोडिक टेबल है, ओके। देखिए इसे हम लोग बोलते हैं एस ब्लॉक, फर्स्ट और सेकंड को एस ब्लॉक एलिमेंट कहते हैं। और देखिए ये जो बीच का पोर्शन है मिडिल में, मिड ये वाला है ना, थर्ड बी से सेकंड बी तक, इसे बोलते हैं ट्रांजिशन मेटल वाला पोर्शन है, ये डी ब्लॉक एलिमेंट्स है, ओके। डी ब्लॉक के बाद जो है उसे हम लोग p-block elements बोलते हैं, रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट बोलते हैं, या पोस्ट ट्रांजिशन मेटल। तो देखिए पोस्ट ट्रांजिशन मेटल कौन कहलाएगा, डी ब्लॉक एलिमेंट्स के साथ के बाद जो है, ठीक है। ये जो है ये इस पर कोई इफेक्ट असर नहीं आता। आप पहले पीरियोडिक टेबल देखिए, क्योंकि मैं इसी से रिलेटेड आपको बात समझाऊंगी। यहाँ पे क्या है, थर्ड ए, थर्ड ए में क्या क्या है, बोरॉन, बोरॉन है, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम, थैलियम। उसी तरह से फोर्थ में है carbon, silicon, germanium, tin, lead. Fifth में है nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth. तो ये जो इस तरीके से आप देख रहे हैं, तो इसमें देखिए गैलियम, गैलियम के नीचे जो है वो पोस्ट ट्रांजिशन में आ गया। उसके बाद जी इसमें क्या है आपका जर्मेनियम, टीन, लेड, ये सब क्या है पोस्ट ट्रांजिशन हुआ, क्योंकि डू डी ब्लॉक एलिमेंट्स के बाद वो आ रहा है। तो इसी से रिलेटेड पढ़ाई हम लोगों को करनी है। तो आपने देख लिया कि हम लोगों को पढ़ना क्या है, third A, fourth A, fifth A, sixth A को, ठीक है, क्योंकि सेवेंथ ये जो है आपका सेवेंथ वाला, ये आपका किस में आ जाता है, हैलोजन ग्रुप है वो, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इसको समझना, कैसे समझेंगे अब देखिए। देखिए मैंने आपको अभी दिखाया पीरियोडिक टेबल में, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे है the configuration of outermost shell of element of group third, fourth, fifth का आप देखेंगे तो थर्ड का आउटर मोस्ट सेल कॉन्फ़िगरेशन आपका कितना है, N H two N P one. इसमें एलिमेंट जो था मैंने यहाँ पे लिखा है आपको कि boron, aluminium, gallium, indium, thallium था, जो मैंने आपको अभी दिखाया है, ठीक है बच्चों। तो चलिए यहाँ पे क्या है, आउटर मोस्ट सेल कॉन्फ़िगरेशन मैंने लिखा है N H two N P one. तो यहाँ पे क्या है कि ये वैलेंसीज दिखा सकता है क्या क्या, वन वन, सिर्फ पी, पी ऑर्बिटल अगर इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो वन और टोटल करेगा तो थ्री, यानी दो वैलेंसीज आपने देखा यहाँ पे है। फोर्थ में भी होगा N H two N P two. तो इसमें जो एलिमेंट है उसको मैंने यहाँ लिखा है, मेंशन किया है कि ये सारे का जब आप कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं तो लास्ट में आउटर सेल का कॉन्फ़िगरेशन यही आएगा आपका। तो क्या है यहाँ पे क्या आप देख रहे हैं कि या तो यहाँ पे क्या होगा, पूरा पूरा इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो फोर हो जाएगा, और सिर्फ पी ऑर्बिटल का लूज करेगा तो टी टू हो जाएगा। उसी तरह से फिफ्थ वाले में क्या होगा, पूरा इलेक्ट्रॉन लूज होगा तो फाइव, और सिर्फ पी ऑर्बिटल का लूज करेगा तो थ्री। तो ये क्या है, shows valencies with a difference of two. आप देख रहे हैं कि यहाँ वैलेंसीज का डिफरेंस कितना आ रहा है, थ्री माइनस वन टू, यहाँ भी four minus two two, five minus three two. तो आप क्या देख रहे हैं, डिफरेंसेस क्या आ रहा है वैलेंसीज का, टू टू आ रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे यही डिसाइड करना है कि एलि थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ का जो एलिमेंट है उसमें लोअर, देखिए जो कम है उसको lower oxydation state बोलते हैं और जिसका ज़्यादा है, वैल्यू ज़्यादा है, उसको higher oxidation state कहते हैं। तो higher oxidation state कब होगा? जब एन एस और एन पी दोनों का इलेक्ट्रॉन लूज हो जाएगा तो higher oxidation state होगा, और जब अगर खाली पी का इलेक्ट्रॉन लूज होगा तो उस केस में क्या होगा? Lower oxidation state होगा। तो आप यहाँ पे जो inert pair effect है वो यही कहता है कि जो हेवियर एलिमेंट होते हैं, जो डाउन टू ग्रुप आप जब आते हैं, टॉप टू बॉटम आते हैं ग्रुप में, तो नीचे वाला हैवीएस्ट एलिमेंट होता है और हैवीएस्ट एलिमेंट हमेशा lower oxidation state ही दिखाता है, higher oxidation state नहीं दिखाता है। It means what, lower oxidation state दिखाए यानी कि सिर्फ पी का इलेक्ट्रॉन लूज हुआ, एस का इलेक्ट्रॉन लूज नहीं होता है। यही जो इनर्टनेस दिखाता है, एन एस इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट ही नहीं करना चाहता है आगे किसी बॉन्ड फॉर्मेशन में, इसलिए वो लूज नहीं होता है इलेक्ट्रॉन, शेयरिंग नहीं होता है इलेक्ट्रॉन का। तो वैसे ही आपके इनर्टनेस का नाम है inert pair effect, यानी एन एस ऑर्बिटल का जो इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट नहीं करता है बॉन्ड फॉर्मेशन में तो उसे कहते हैं inert pair effect. ठीक है, इनर्ट पेयर, दो इलेक्ट्रॉन है इसमें, पेयर इफेक्ट। तो ये होता क्यों है, क्यों एन एस ऑर्बिटल कुछ ऐसे एलिमेंट हैं जिनका एन एस इलेक्ट्रॉन लूज नहीं करता है, यानी एस ऑर्बिटल का इलेक्ट्रॉन लूज नहीं होता है, उसका रीजन भी जानना है, क्योंकि inert pair effect तो हम लोग समझ गए क्या है, अब उसका रीजन क्या है वो भी हम लोग जानेंगे। तो देखिए एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिया, थर्ड ग्रुप का वैलेंसीज क्या दिखाया है, वन और थ्री, वन और थ्री। तो वन क्या है, lower valencies है। lower valencies कब होगा, only electron of P subshell lost and N S two electron remain intact. इसी का नाम है inert pair effect. अगर N S two electron participate नहीं किया, इसी को आप समझ जाते हैं कि inert pair effect. बात आ गई समझ में, शॉर्टली क्या है inert pair effect. और वही थ्री जो है आपका higher valencies होता है। higher valencies कब होगा, when both N S and N P electron lost. जब एन एस और एन पी दोनों इलेक्ट्रॉन लॉस हो जाएगा तो higher valencies होगा। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको जाननी चाहिए। ऑक्सीडेशन स्टेट यानी कि जो लूज, जो ऑक्सीडेशन स्टेट चढ़ेगा एलिमेंट के ऊपर, उस एलिमेंट के ऊपर का ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे डिसाइड करेंगे, lower oxidation state होगा ये, ये जो अवस्था है ये lower valencies यानी lower oxidation state. तो क्या होता है, ग्रुप नंबर, यानी थर्ड ग्रुप है, ये थर्ड ग्रुप है, ग्रुप नंबर माइनस टू यानी थ्री माइनस टू, तो इसका ऑक्सीडेशन स्टेट वन। बात आई समझ में, वन। उसी तरह से higher oxidation state के लिए क्या होता है, डायरेक्ट ग्रुप नंबर, तो इसका ग्रुप नंबर क्या है हमारा, देखिए ग्रुप नंबर क्या है, थर्ड, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री, यहाँ पे प्लस वन। तो ये सारी बातें आपको आनी चाहिए कि higher oxidation state मतलब group number, lower oxidation state मतलब ग्रुप नंबर माइनस टू, ठीक है।
तो यही जो पार्टिसिपेट नहीं किया तो इसको बोलते हैं inert pair effect. अब ये ऐसा होता क्यों है ये जानिए। तो जो भी पोस्ट ट्रांजिशन मेटल्स हैं, जो भी post transition element हैं, वो उसका जो है उसमें क्या होगा कि डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक एलिमेंट्स के बाद वो आता है, डी ब्लॉक एलिमेंट्स भरता है उसके बाद वो एलिमेंट्स आता है, ठीक है। तो डी ब्लॉक जो आपका है, डी ऑर्बिटल जो है उसका शेप ऐसा है कि वो इलेक्ट्रॉन एन एस के इलेक्ट्रॉन को, यानी कि ये जो आउटर मोस्ट सेल में जो एन एस टू इलेक्ट्रॉन है इसको पूरी तरह से रोक नहीं पाता है न्यूक्लियस से अट्रैक्ट होने में, ठीक है। जैसे आप एक एग्जांपल समझिए, एस का जो शेप होता है, ये न्यूक्लियस है आपका सपोज, और एस का जो शेप होता है वो स्फेरिकल होता है, स्फेरिकल, और डी ऑर्बिटल, एटॉमिक स्ट्रक्चर में आपने पढ़ना है ये सब, डी ऑर्बिटल का शेप चूंकि डबल डम्बल होता है तो उसका शेप कैसा हो जाता है, देखिए जैसे एक ऐसा और एक ऐसा, एक ऐसा और एक ऐसा, ऐसे डबल डम्बल होता है। तो आप देख रहे हैं न्यूक्लियस से ये जो डम्बल वाला शेप होगा उसका क्या होगा, इलेक्ट्रॉन, तो ये देखिए क्या है, ये जो डी ऑर्बिटल का शेप होता है डबल डम्बल जैसा होता है, ओके। तो यहाँ पे इसका जो इलेक्ट्रॉन होता है, इसमें जो इलेक्ट्रॉन होता है वो ये स्फेरिकल शेप का है आपका एस ऑर्बिटल, तो इसका शेप ऐसा होता है कि ये न्यूक्लियस से ज़्यादा अट्रैक्ट हो पाता है, यानी डी ऑर्बिटल इसको रोक नहीं पाता है न्यूक्लियस से अट्रैक्ट होने में, क्योंकि आप ये तो जानते ही हैं कि एन एस टू यानी ये इलेक्ट्रॉन जो है, ये इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट होता है किससे, प्रोटॉन से, जो कि न्यूक्लियस में होता है। बात समझ लीजिए आपकी रीज़न क्या है inert pair effect का, कि चूंकि पोस्ट ट्रांजिशन मेटल का मतलब हुआ जो डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक के बाद आता है, तो एफ ब्लॉक एलिमेंट यानी एफ सबसेल का तो अभी तक स्ट्रक्चर डिफाइन नहीं किया गया है, कॉम्प्लिकेटेड है वो, ठीक है, कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है उसका। लेकिन डी ऑर्बिटल का स्ट्रक्चर आप जानते हैं कि डबल डम्बल होता है और इसका शेप ऐसा होता है कि वो एस ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट होने से नहीं रोक पाता है, यानी ये जो एस ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन होता है पोस्ट ट्रांजिशन मेटल, यानी जो ट्रांजिशन मेटल के बाद एलिमेंट्स आते हैं, उसका जो एस इलेक्ट्रॉन होता है वो बहुत स्ट्रांगली अट्रैक्टेड होता है बाय न्यूक्लियस, ओके। तो न्यूक्लियस से चूंकि अट्रैक्ट है तो इनर्ट बिहेवियर करता है कौन, एस इलेक्ट्रॉन, एस का इलेक्ट्रॉन इनर्ट बिहेवियर करता है, यानी वो बाहर जाना नहीं चाहता है, स्ट्रांगली अट्रैक्टेड विथ न्यूक्लियस होता है, ठीक है। तो इसी वजह से आपका जो पोस्ट ट्रांजिशन मेटल होता है वो क्या करता है, inert pair effect शो करता है। तो आपने एक चीज़ तो यहाँ पे नोटिस कर ही लिया होगा कि जब आप ग्रुप में टॉप टू बॉटम आते हैं तो inert pair effect का आ, क्या होगा, बढ़ता चला जाएगा। क्यों बढ़ेगा? क्योंकि जैसे जैसे आप नीचे आते हैं वैसे वैसे एलिमेंट का ये परमाणु संख्या भी क्या होता है, बढ़ता जाता है, इसलिए इनर्टनेस भी बढ़ता चला जाता है। ठीक है, स्टार्टिंग के जो एलिमेंट्स हैं, जो स्टार्टिंग एलिमेंट्स हैं, जैसे मान लीजिए पहले थर्ड वाले में क्या है, बोरॉन है, तो बोरॉन क्या करेगा, वो higher oxidation state दिखाएगा, क्योंकि बोरॉन के केस में आपका नहीं है, बोरॉन के केस में आपका क्या होगा, lower oxidation state दिखाने की ज़रूरत ही नहीं है उसको, क्योंकि उसमें जो भी इलेक्ट्रॉन है वो पूरा पूरा एन एस और पी का इलेक्ट्रॉन लूज हो जाएगा, क्योंकि वो ट्रांजिशन मेटल के बाद नहीं आता है। वो क्या है, वो एस ऑर्बिटल के बाद, एस के बाद डायरेक्ट पी में आ जाता है, इसलिए वहाँ पे कोई डिफ़िकल्टी नहीं है। बात को समझ लीजिए अच्छे तरीके से, तो ताकि आप जब अपना स्टडी करेंगे तो आपके समझ में आएगा। बोरॉन, एल्यूमिनियम, ये सब क्या दिखाता है, higher oxidation state दिखाएगा, यानी ये प्लस थ्री दिखाता है। बिस्मथ भी आपका प्लस, सॉरी बोरॉन भी आपका प्लस थ्री दिखाएगा। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि ये सारा जो एलिमेंट था मैंने आपको दिखाया था उसमें कि एस के जस्ट बाद आता है, आप अपनी पीरियोडिक टेबल में भी देख सकते हैं, एस के जस्ट बाद आता है, यानी इसमें डी ब्लॉक का इंटरवेनिंग नहीं है, कहीं भी कुछ भी डी ब्लॉक नहीं है। तो जब डी ब्लॉक नहीं है तो ईजिली आपका पी ऑर्बिटल का इलेक्ट्रॉन भी लूज हो जाएगा और एस ऑर्बिटल का भी इलेक्ट्रॉन लूज हो जाएगा। दैट्स वाई शो करेगा क्या, higher valency शो करेगा। ओके, तो ये कंडीशन होता है जो स्टार्टिंग के होते हैं। तो इना स्टार्टिंग का जो एलिमेंट होता है, शुरुआत का यानी टॉप पे जो एलिमेंट्स होते हैं वो inert pair effect शो नहीं करते हैं। जो बॉटम की तरफ जब जैसे मूव करेंगे आप तो आपका inert pair effect शो करेगा। मैंने आपको रीज़न भी बता दिया कि क्यों शो करता है inert pair effect higher element. Okay, तो उस चीज़ को मैं यहाँ पे नोट डाउन कर देती हूँ ताकि आप उसको लिख लें और समझें, बात को एक दो बारी सुने और आपके समझ में एकदम कॉन्सेप्ट आ जाएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है इस बात की। तो चलिए, तो देखिए जो मैंने आपको समझाया वो यहाँ मैंने मेंशन कर दिया है ताकि आप इसका नोट्स तैयार कर लें और एक बारी खुद से पढ़िएगा, खुद से पढ़ने से कॉन्सेप्ट आपके समझ में आ जाएगा। अगर कहीं कोई परेशानी रह जाए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ताकि उसको क्लियर किया जा सके। किसी भी चीज़ को पढ़ना है तो उसको पूरी तरह से क्लियर कॉन्सेप्ट के साथ पढ़िए, तब आपके लिए हमेशा फ़ायदेमंद रहेगा। तो देखिए मैंने लिख दिया है यहाँ, आप नोट डाउन कर लें। The P block elements of fourth, fifth and six period comes after D block elements, but the electrons present in the intervening d and f orbital don't effectively shield the s electron of valence shell. ठीक है, s electron of valence shell को effectively shield नहीं कर पाता है। As a result the inert pair of ns electron remain more tightly held by the nucleus. यहाँ मैंने लिख दिया है, थोड़ा सा लिखना था इसलिए मैंने यहीं पे आपको लिख के बता दिया है, आप इसे कर सकते हैं। ठीक है, more tightly held by the nucleus, इसलिए क्या होता है, ज़्यादा टाइटली हेल्ड रहता है न्यूक्लियस से और वो इलेक्ट्रॉन लूज नहीं होता है, और इस तरीके से हेवियर एलिमेंट क्या करते हैं, inert pair effect शो करता है। समझ में आ गई बात। तो मैं आई होप कि आपको inert pair effect पूरी तरह से समझ में आया। पूरे वीडियो को सुनिए, ध्यान से सुनिए, हर बात को समझिए तो आपके समझ में अच्छे तरीके से आ जाएगा। तो अगर कुछ नहीं समझ में आया है तो कमेंट में बताइएगा, अगर समझ में आ गया है तो वो भी कमेंट में बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और लाइक शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा, भूलना नहीं है इस बात को। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you, take care, have a nice day बच्चों।